आज मुझे खुशी है अर्विंज आये हैं मांसाब आये हैं आपके द्राज़सभा के मेंबर जी इनका मैं स्वागत कर रहा हूं और क्यूं आये अलग बताने के आवश्यक्ता नहीं है बहुत दिनों से हम मिलना चाहते थे और बीच में मैंने जैसे कहा कि पूरे देश में से जो प्रमुक नेतागण है वो संपर्क करना चाहते हैं कर भी रहे हैं मेरे बात हो रही है मेरे बात हो रही है और अपने देश को अधिक मजबुत बनाने के लिए हम मिलकर क्या कर सकते हैं यही हमारे बीच में जो विचार धारा कहते हैं वहीं विचार धारा है कि देश को अधिक मजबुत कैसे बनाए जाए कियर मैं तो हमेशे आपके साथ बाते करते रहता हूं, आगे भी करूंगा, लेकिन मैं अर्विन जी को कहूंगा, बिंति करता हूं कि अर्विन जी आप आए हो, आप बते। सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबसे पहले मैं उद्धव जी का बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे भगवंतमान साब को, संजय सिंग को, रागव चड़ा जी को, हम लोगों को अपने निवास्थान पे चाय पे अमंत्रित किया और उनके साथ क करोना के दिनों में मुझे याद है कि जब करोना पीक पे था, उस वक्त हम सब लोग एक दूसरे से सीख रहे थे, और जिस तरह से उद्धव जी ने और उनकी सरकार ने बॉम्बे में और पूरे महराश्टर में करोना को कंट्रोल किया, वो बहुत काबिले तारीफ था, और मुझे ये कहने में बिल्कुल भी संकोच नहीं है कि हम दिल्ली के लोगों ने बॉम्बे से और महराश्ट से बहुत कुछ सीखा, इनकी कई सारी प्रैक्टिस होती थी जो कि बहुत अच्छी थी जिनको हम दिल्ली में अपनाते थे, दिल्ली में हम उसको लागू करते थे, कि आज देश के जो हालात हैं, उनके उपर हमने चर्चा की, आज देश का युवा जो है वो बेरोजगारी से बुरी तरह से तरस्त है, पढ़ लिखके लोगों को बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही है, बड़े-बड़े उनसे वादे किये गए थे, कि दो करोड़ नौकर हाई हो गई है कि लोगों को अपना आमदली बढ़नी रही है और लोगों का खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, चीजे महंगी होती जा रही हैं, जिस तरह से मौझूदा केंदर सरकार कुछ चंद पूंजी पतियों को फाइदा पहुंचाने के लिए, एक तरह से पूरे देश क को गीरवी रख रही हैं, सारे देश के संस्थानों को बेचती जा रही हैं, अब एक बहुत बड़ा आज सुनने में आया कि LIC जो है, वो LIC भी अब दिर दिर घाटे में जाने लगेगा, करोडो करोडो लोग जिन लोगों ने अपने पूरी जमा पुंजी LIC के अंदर जमा कराई थी उन लोगों का क्या होगा, इन कई सारे विश्यों के उपर चर्चा हुई, देश के गंबीर हालात के उपर चर्चा हुई, हमारा देश तब ही आगे बड़ेगा जब हम एक दूसरे से सीखेंगे, हम एक दूसरे से लड़ना नहीं है, हम एक दूसरे से सीखना है, इस देश की जितनी भी समस्या हैं, उन सारी समस्याओं का समाधान कही ना कहीं देश के अंगर है, पर ये है कि हम आपस में मिलते नहीं हैं, आपस में चर्चा नहीं करते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा है कि उधर जी से आज चर्चा हुई बहुत, और हम इसको अब आगे मिलते रहेंगे और इस रिष्टे को और आगे लेके जाएंगे। मैं मान साब से निवेदन करूंगा वो भी दोशक्त हैं। आज उद्व जी से मिलने का मौका मिला, पुरे परिवार में बैठने का मौका मिला। पंजाब और महाराष्ट्र का बहुत गहरा नाता है। आजादी के संग्राद में अगत सिंग पंजाब से थे तो राजगुरू कुना से थे। वो कठे देश के लिए अजादी के लिए लड़ाई लड़ रहे थे। तो वीर तूर्माओं की भूमी है, महाराष्ट्र और चंटा नहीं थे के अजादी आएगी या ना, उनको चंटा ये थी के अजादी के बाद देश कौन से हाथ हो जाए तो इस देश की अजादी बहुत महंगी मिली है वो भीक में ने मिली, बहुत बड़ी-बड़ी कुरवानियां हमारे जो उर्खे हैं, हमारे भुजर्गों तो उस आजादी को कैम रखना भी हमारा फर्ज बनता है, वो तो अपनी कुरवानियां देकर चले गए, हम उस आजादी को कैम रखने को अगर कठे हो जाएं, तो इस देश जैसा दर्टी में कोई देश नहीं, तो पूरे देश के 130 क्रोड लोगों का, जो कल्यान कैसे हो, हर जो है, वो आटा मिले, हर घर में आँजले जूले में, रोजगार मिले, और तरक्की हो, तंदुष्टी हो, इस इन मोद्वें पर बात होई और अच्छा लगा, मैं दन्यवद करना चाता हूं, एक बदर जी का और उन्हों की फैंजी को उन्होंने हमें घाम बुला के मान सम इस देश में एक पार्टी है,जो चौपिस कर्सें करना की यह कर दो हो हुए है, तो देश की सोचते है। हमारे सामने देश है, हमारे सामने इस देश के बेरोज़गा दिवाएं, हमारे सामने जिसान है, हमारे सामने वो ग्रहनी है जिसका पती ही है, अर महीने पैसे दा के देता है और उसका खर्चा नहीं चलता, 20 तारिक के बाद उसको पता नहीं अगले, 10 दिन कैसे पितेंगे, उ इस पे मैं एक ही चीज कहूंगा अभी पिछले दिनों जो कुछ घटनकरम घटा उद्धर जी की पार्टी की चोरी हो गई उनका सिंबर चोरी हो गया, उनका नाम चोरी हो गया, उनका सारा जो था, वो सब चोरी करके ले गए और मैं एक ही चीज कहना जाता हूँ, इनके पिता जी शेर थे, और ये शेर के बेटे हैं, तो पूरा महराश्टर इनके साथ है, और मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट से इनको न्याईगी मिलेगा, और मेरा अपना मानना है कि ये सारे आने वाले चुनाव को स्वीट करने जारे हैं, उदर पाते हैं, तो सर आप निया सोच रहे कि आने वाले समय में आपर महराश्टर में चुनाव लड़ते हैं, तो उदर जी के साथ आप अलाइंस करेंगे, क्या सूच है? जब चुनाव आएगा आपको सारी बाते बात आईडिया है. मैं क्या बता हूँ ये तो आप उनसे पूछिये, गुंडागर्दी के सिवा उनको कुछ काम नहीं आता है, अगर वो इतना देश की जिम्मेदारिन उन लोगों को दी होई है, अगर वो देश के बारे में सोचे हैं, तो देश बहुत तरगी कर सकता है, चारो तरफ गुंड मैं क्यों नड़ते हैं, हम आपस में इतनी गुंडागर्दी क्यों कर रहे हैं ये रोग, भही जब दिल्ली की जनता ने 134 सी ठंको दी, 104 सी उनको दी, तो मेर तो हमारा ही बनना चाहिए, धाई महीने से मेर ही नहीं बनाया, डिप्टी मेर तो हमारा बनना चाहिए, इजन्सियों का इस्तपाल किया जा रहे है, दिल्ली का सिनेरियो, महाराष्ट का सिनेरियो, इस विशें पे आपकी उद्द्वजी से कुछ गंवीरता से डिस्केशन हुआ है, देखें कायर लोग इस्तिमाल करते हैं, ED और CPI और ये सारी एजन्सियों का इस्तिमाल कौन करत इस विशें परक देख रहे हैं, जन्ता देख रही है, अंत्पंत में सक्चाई की जीत होती है, जूट जूट होता है, सक्चाई की जीत होती है बगवनमान की आप से सवाल है, जिस प्रकार से पंजाब में हिक्सा हुई है, अधनारब दिन्स को शुपी हो जो है, वो अपनारब कर लिया गया, उसके बाद बहाँ पर जुनीश वालों को भी स्पीटार गया, एक SIR ने रेजिस्टर हुई है, क्या कुछ कहें कि इस लिए? कि आप लोगों के पास यहां गलत सूचना है है, लोग पंजाब में कर्डोल दे है, पंजाब को सक्षम है, और पंजाब का जो कोशल पॉंड है, इसमें बोलिया भी चली, दस साल पर वहम भी बुडे, लेकिन पंजाब का जो भाइचारा है, आप इसमें, वो लोग मिल के संद करते हैं, आमन शांती वाला हमारा स्टेट है, और बहुत बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज अब वहां पे इन्वेस्ट करने लगी है, क्योंकि पहले किसी खास पैमिली के साथ मोई हो था था, अब पंजाब के तीन तोर लोगों के साथ मोई हो रहा है, पंजाब को न तो मैं तो मतलब यही कहूँगा कि कौम को नीलों में मत बांटिये, कौम को कबीलों में मत बांटिये, एक बहता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये झाल झाल